गुड इवनिंग क्लास, क्या अभी हम लोग लाइव हो पाए हैं? एक बार फटाफट से बताइए, क्या हम लोग लाइव हुए हैं कि नहीं? <clears throat> एक बार फटाफट से बताएं, लाइव हो पाए हैं कि नहीं? I think okay, we are live now. Okay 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 okay. हाँ, फ़ोन में टच ही ख़राब हो गया है। एक बार फटाफट से सभी लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। Good evening Praveen, good evening Satish Kumar ji, कैसे हैं आप? गुड इवनिंग वीर, बहुत अच्छा वे है आपका गुड इवनिंग कहने का, आ, काफ़ी इम्प्रेसिव है। <laughs> लगा दो भाई, पेनल्टियाँ लगा दो, यही बच गया है बस। तुम लोगों से यही उम्मीद है मुझे, यही करोगे तुम। एक बार फटाफट से भाई सभी के सभी लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। फटाफट से सभी लोग लाइक एंड शेयर कर दें, जो तुम जर्नली करते नहीं हो लेकिन तुम्हें करना चाहिए, ठीक है। फटाफट से करके आइए, शेयर करके आइए, जो भी आपके फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव्स हैं, जो भी तैयारी कर रहे हैं उनके साथ में एक बार फटाफट से शेयर कर दीजिए वीडियो को। देन हम करते हैं आज की class start. RRB NTPC CBT 2 के लिए हमारा ये सेशन होता है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आने वाले एग्जाम के लिए। और मैं तुम सभी लोगों को बता दूं, स्पेशली वीर को, जो मुझसे काफ़ी बार पूछते हैं मैम आपका पेड बैच कब आ रहा है। अब वीर आप तैयार हो जाइए कि मिड में ही शुरू हो रहा है, दिसंबर के मिड में ही शुरू हो रहा है हमारा एनटीपीसी का पेड बैच। अगर उसमें अब मुझे वीर नहीं दिखे तो फिर वीर समझ ही गए होंगे कि उनके साथ क्या क्या हो सकता है, है ना। इतना बोलने के बाद फिर ज्वाइन नहीं किया तो वीर का तो कुछ नहीं हो सकता बॉस, फिर तो वीर बचने वाले ही नहीं है, ठीक है। फटाफट से भाई सभी लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। आज की क्लास हम लोग करते हैं स्टार्ट। पहले जो कुछ चीज़ें मुझे तुम्हें बतानी है, कई बार ना मैं भूल जाती हूँ मुझे क्या कहना था। होता है बड़े बड़े लोगों के साथ, सॉरी बड़े बड़े शहरों में लोगों के साथ अक्सर ऐसा होता रहता है, ठीक है। तो पहले तो आपको ये बता देती हूँ कि आपका एसएससी सुपर एलीट जो सब्सक्रिप्शन है इसके अंदर आपको पूजा मैम का अभी बैच स्टार्ट हुआ है 2 दिसंबर से, ठीक है। टीयर 2 की प्रिपरेशन के लिए सीजीएल टीयर 2, जिनका भी टीयर 1 क्लियर हो गया है, टीयर 2 की प्रिपरेशन कहाँ करनी है तो याद रखिएगा आपको आना है rank booster batch for English, CET focused ये बैच है। पूजा मैम इसको ले रहे हैं। पूजा मैम के पास 5 ईयर से भी ज़्यादा का एक्सपीरियंस है इस फील्ड में और इस कोर्स में जो हाईलाइट है वो ये है कि 45 प्लस आवर्स का आपको यहाँ पर लाइव क्लासेस मिलेंगी। साथ में डाउट क्लियर होगा, जो भी आपका डाउट है आप यहाँ पर पूछ सकते हैं। टॉपिक वाइज आपके सेक्शनल टेस्ट होंगे, यानी कि टॉपिक वाइज आप टेस्ट दे सकते हो इधर, और आपको 2500 से भी ज़्यादा लाइव क्वेश्चन डिस्कस होंगे आपकी क्लास में। इसमें आपको 30% ऑफ मिल जाएगा एसएससी सुपर एलीट सब्सक्रिप्शन में, तो इसको अभी की अभी सब्सक्राइब करें।
और जो आपका target CET maths special courses batch है, ये भी स्टार्ट हो गया है। रविंदर सर आपको कराएंगे हिंदी मीडियम में मैथ्स कराने वाले हैं रविंदर सर, और इंग्लिश मीडियम में निखिल सर आपको कराने वाले हैं। तो दोनों ही टीचर बहुत ही अच्छा पढ़ाते हैं मैथ्स को। अर्थमेटिक और एडवांस दोनों ही बहुत अच्छे से आपके सारे बेसिक क्लियर हो जाएंगे। तो टीयर टू के लिए जितने भी लोग टीयर टू के लिए प्रिपरेशन करना चाहते हैं मैथ्स के लिए, तो ये बैच उनके लिए है। इसमें आपको पता ही होगा कि ये भी किस में इंक्लूडेड है आपका, ये भी आपका super SSC super elite subscription में इंक्लूडेड है, ठीक है। ये तो हो गई कुछ मतलब की बातें। अब कुछ तुम्हारे मतलब की बातें भी मैं कर लेती हूँ, ठीक है। मतलब की बात क्या है तुम्हारी, सिर्फ सेशन स्टार्ट करना है, तुम्हारे मतलब की बात हो गई है ना। अब मेरे मतलब की बात एक तुम लोग कर दो। मेरे मतलब की बात क्या है, मेरे मतलब की बात यह है कि शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। मृत्युंजय <clears throat> बाजीगर मैम, बाजीगर नाम क्यों दिया गया है मुझे, could you please explain. Nakul good evening, good evening Pramod, Sheetal, Veer, Aridhi, Ajit, ये क्या चल रहा है? संदीप सिंह गुड इवनिंग। मुझे लिटरली समझ में नहीं आ रहा है आज तुम्हारे कमेंट बॉक्स में ये तुम लोगों को क्या हो गया, कुछ खा पी के आ गए हो, कुछ सस्ता वस्ता खा लिया तुमने, है ना। वो आगे का वर्ड मैं बोलूंगी नहीं, लेकिन तुमने कुछ सस्ते वाली कोई चीज़ की है। Hello Sheetal, I am good, how are you? Good evening Sheelu, कैसे हैं आप? चलो भाई क्लास स्टार्ट करते हैं। Ntpc CBT two group D का डे टेन है। अच्छा, सीबीटी टू के लिए मैं तुम्हारे लिए अब सेशन में क्या इंक्लूड करने वाली हूँ कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेके आऊँगी मैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेके आऊँगी। और जिसको भी Ntpc CBT two की तैयारी करनी है तो पेड बैच के थ्रू, तो वो भी जल्दी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगी उससे रिलेटेड। कल या परसों में आपको पता लग जाएगा कि मैं आपके लिए क्या क्या लेके आ रही हूँ चीज़ें, ठीक है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है शीतल शर्मा जीरो वन। मैं शीतल शर्मा आपकी जीएस फैकल्टी आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ OLIVEBOARD SSC YouTube channel पर। तो मुझे यहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम पर भी हूँ मैं, इंस्टाग्राम पर भी हूँ मैं, और अभी रिसेंटली मुझे इंस्टाग्राम पे रील्स का एक कीड़ा लगा है। मतलब एक दो दिन पहले ही मैंने कुछ एक रील डाल दिया था एवं लाइक जस्ट फॉर फन कि ऐसे ही। अब मुझे लगता है कि मुझे वो कीड़ा काट चुका है क्योंकि मैंने दूसरी रील भी डाल दी है। तो I don't know, मुझे जहाँ तक लगता है कि मैं रील्स में विश्वास नहीं करती थी और मुझे लगता है कि ये बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है, लेकिन फिर भी ऐसे ही कर लिया, आर्टिस्ट लोग हैं हम तो कुछ भी कर लेते हैं जस्ट फॉर फन। ऐसे ही लाइफ में बस यही है अपना रूल कि किसी भी चीज़ को ट्राई तो करना ही चाहिए, है ना। जो चीज़ अच्छी लगे कर लो, एक दो बार कर लो, छोड़ दो, क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है। क्लास करते हैं स्टार्ट। सभी को मेरी तरफ से गुड इवनिंग, राम राम और जो भी कुछ होता है, ठीक है, शब्बा खैर एंड व्हाटएवर व्हाटएवर, वो सभी आप लोगों को मेरी तरफ से डिलीवर करती हूँ मैं। और जिसका भी गुड इवनिंग कहना रह गया उसको भी भाई गुड इवनिंग। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर डाल रही हूँ, इससे पहले कि तुम लोग चिल्लाओ कि मैम क्लास स्टार्ट कर दो, क्लास स्टार्ट हो चुकी है। ये लो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, oldest rock cut architecture is found in. सबसे पुराना रॉक कट आर्किटेक्चर कहाँ पर पाया जाता है? ऑप्शन है राजस्थान, बिहार, कर्नाटका या फिर मिजोरम। आंसर करिए क्या होगा। <clears throat> आशुतोष डिजिटल बोर्ड पर आपका पेड कोर्स मैम रहेगा। <clears throat> Our first CDS, okay okay veteran ji, हाँ ये आपस में ही गरम चाय बांट रहे हैं, प्रमोद और शीलू का आपस में ही चाय का आदान प्रदान चल रहा है। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, फटाफट से भाई थोड़ा सा ना पढ़ाई पे भी ध्यान दे लो, इसके लिए मैं तुम्हें टाइम दे दूंगी, ठीक है। पाँच मिनट बैठ के कमेंट बॉक्स में आपस में बातें करते रहना, ठीक है। आंसर क्या होगा, अमित का आंसर आया सबसे पहले, कर्नाटक बोल रहे हैं, बिल्कुल रवि। वीर कह रहे हैं राजस्थान, शीलू कह रहे हैं थैंक्स क्योंकि उनको पहुंचा दी गई है चाय। एंड अरिधि कह रहे हैं कि राजस्थान होगा, प्रमोद कह रहे हैं सी होगा, आशुतोष कह रहे हैं राजस्थान होगा, संदीप सिंह कह रहे हैं बिहार होगा। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा बिहार। यानी कि सबसे पुराना रॉक कट आर्किटेक्चर है। रॉक कट आर्किटेक्चर क्या होता है बेसिकली, जब आपने देखा होगा, अच्छा इससे रिलेटेड एक और मुझे याद आया, रॉक कट केव्स कहाँ पर पाई जाती है? रॉक कट केव्स हैं ये आपकी बुद्धिस्ट रॉक कट केव्स, यानी कि बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई जो रॉक कट केव्स हैं, पुराने सबसे ओल्डेस्ट बौद्ध जो गुफाएं हैं रॉक कट, वो कहाँ पर पाई जाती है, कोई बता सकता है मुझे? आंसर क्या होगा, कौन से राज्य में वो पाई जाती है, कोई मुझे आंसर इधर कर सकता है तो जरूर बताइए क्या होगा करेक्ट आंसर। तो याद रखिएगा कहाँ पर पाई जाती है, ये अजंता की केव्स में पाई जाती है। अजंता केव्स जो यूनेस्को के अंदर कब इंक्लूड हुआ, तो याद रखिएगा यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में आ, साइट में ये 1983 में इंक्लूड होता है। एलोरा भी इसी के साथ इंक्लूड होता है 1983 में, लेकिन ये जो अजंता, एलोरा और आपके एलिफेंटा केव्स हैं, एलिफेंटा केव्स हैं, ये तीनों के तीनों आपके महाराष्ट्र से हैं। तो याद रखिएगा जो एलिफेंटा केव्स हैं ये कब हुई, 1987 में। अलोरा केव्स और अजंता केव्स ये 1983 में हुई और तीनों की तीनों कहाँ पर है, महाराष्ट्र के अंदर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which drug is used as antibiotic. इनमें से कौन सा ऐसा दवा का उपयोग होता है, कौन सा ऐसा सब्सटेंस है, पदार्थ है जिसका एंटीबायोटिक के रूप में यूज होता है? मेटफॉर्मिन या फिर रेंटिडाइन या फिर अजिथ्रोमाइसिन या फिर आइब्यूप्रोफेन। आंसर करिए इधर क्या होगा।
आंसर करिए इधर क्या होगा। बहुत अच्छे प्रवीण, ताजमहल भी उसी टाइम पे है, ठीक है। आंसर करिए इधर फटाफट से क्या होगा। वीडियो को पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक एंड शेयर करते रहिए। जब तक तुम लोगों के हाथ हैं, तुम्हारी उंगलियां हैं, <laughs> तब तक लाइक एंड शेयर चलता रहना चाहिए। और लाइक को बार बार लाइक करोगे तो वो लाइक हट भी जाता है। एक ही बार लाइक करना है, शेयर बार बार करना है। आंसर क्या होगा इधर? बहुत अच्छे, सबका आंसर करेक्ट आ रहा है। स्टडी विद शुभम, आशुतोष, अमित, सौरभ, वीर, रवि कुमार, बहुत अच्छे। इंद्रजीत बिल्कुल गलत है इंद्रजीत का यहाँ पर। करेक्ट आंसर क्या होगा? जो लोग बोल रहे हैं ना सी एकदम सही है, जो लोग बोल रहे हैं सी एकदम सही है। एंटीबायोटिक में कौन सा आपको ड्रग देखने को मिलेगा, सब्सटेंस पदार्थ देखने को मिलेगा, तो ये एजिथ्रोमाइसिन है, ये आपको देखने को मिलेगा एंटी ड्रग में। अगर मैं बोलूँ एंटी डायबिटिक, यानी कि अगर मान लो किसी को डायबिटीज है, मधुमेह है, अगर उसको मधुमेह है तो उसके जो दवाई होगी उसके अंदर इनमें से कौन सा पदार्थ होगा। ऑप्शन जो आपको गिवन है ना उन्हीं में से एक है। मधुमेह के लिए एंटी डायबिटिक जो ड्रग यूज होता है वो कौन सा है? गुड इवनिंग आशीष, कैसे हैं आप? <clears throat> प्रवीण कह रहे हैं मेरी सारी उंगली कट गई। बेटा ऐसे जो बोलते हो ना, किसी दिन सच हो गया ना तो लेने के देने पड़ जाएंगे। फिर सोचोगे कि यार सिर्फ एक लाइक करने के चक्कर में मैंने अपनी उंगलियां कटवाने का कह दिया और अब सच में ये हो गया। तो ऐसे मत बोला करो, लाइक करने में क्या जाता है। मैम डेट बताइए किस तरह करेगा सिलेबस को। बिल्कुल मैं डेट बताऊंगी आशुतोष, तभी तो मैंने आपसे कहा है कि आज मैंने शेड्यूल दिया है, ठीक है, उसका प्रॉपर पूरा वो बन के आएगा कि कौन कौन क्या क्या करा रहा है। एनटीपीसी के लिए टारगेट बैच चलने वाला है, तो आप टेंशन मत लीजिए, कल तक या परसों तक मैं आपको बता दूंगी। और क्रैश कोर्स होगा, ये आपको पहले ही बता रही हूँ मैं, क्रैश कोर्स करवाऊंगी, यानी कि आपके पास, आपको भी पता है ज़्यादा टाइम तो है नहीं, क्योंकि चौदह से अठारह फरवरी तक बोल रहे हैं कि उसके बीच में आपका क्या हो जाएगा, उसके बीच में आपका एग्जाम कंडक्ट करा रहे हैं आरआरबी एनटीपीसी का। और ये भी सभी को पता होगा, जिनको नहीं पता है वो जान लो भाई, सीबीटी टू आपका होने वाला है, एग्जाम डेट दी हुई है चौदह से अठारह फरवरी की, और पंद्रह जनवरी को बोल रहे हैं कि रिजल्ट निकाल देंगे, पंद्रह जनवरी तक रिजल्ट निकाल देंगे। अगर मान लो पंद्रह जनवरी को रिजल्ट निकालते हैं तो इसमें और एग्जाम डेट में फ़र्क कितना बचा, एक महीना। एक महीने में क्या कर लोगे? अगर तुम लोगों को हल्का सा भी कॉन्फिडेंस है कि हाँ हमारा क्लियर हो जाएगा तो अभी से तैयारी करने में लग जाओ। नहीं भी कॉन्फिडेंस है, थोड़ा सा डाइसी लग रहा है तो भी तैयारी कर लो, कहीं वेस्ट थोड़ी जाना है, पढ़ लोगे वेस्ट थोड़ी जाएगा। कितने सारे एग्जाम आ रहे हैं, किसी ना किसी में कुछ ना कुछ तो हेल्प मिल ही जाएगी ना, है ना। आंसर क्या होगा? तो इधर आंसर याद रखना कौन सा होगा, मेटफॉर्मिन। मैंने बोला इसी में जो इसकी दवाइयां होती है ना, जो एंटीबायोटिक दवाइयां होती है, उसमें कौन सा यूज होता है, मेटफॉर्मिन होता है। आइबुप्रोफेन ये किसके लिए दिया जाता है, जो आइबुप्रोफेन है ये किसके लिए दिया जाता है, तो याद रखिएगा ये एक सब्सटेंस होता है जो आपकी पेन किलर की दवाइयां होती है ना, उनमें यूज होता है आइबुप्रोफेन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Tamarindus indica is the scientific name of, ये भी बता देती हूँ।
कि जो आपका आरआरबी एनटीपीसी है ना, इसके अंदर मैं तुम्हें कुछ चीज़ें बता देती हूँ। मैं तुम्हारे लिए सोच रही हूँ कि कल कुछ एक स्ट्रेटजी वीडियो भी बनाऊँ मैं, और ज़्यादा देर की बनाऊंगी नहीं, अंट शंट कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। क्या करूँगी उसमें, मैं तुम्हें बस सिलेबस बताने वाली हूँ, सीबीटी टू का क्या रहने वाला है, क्या तुम्हारा वेटेज है जीएस का, वो बता दूंगी तुम लोगों को। ये बता दूंगी कि तुमको कैसे कैसे स्टडी प्लान क्या क्या होना चाहिए, किस हिसाब से तुम लोगों को पढ़ना पड़ेगा। तो ये कल तुम्हारे लिए एक सेशन में लगवा रही हूँ अलग से, ठीक है, तो टेंशन मत लेना। यहाँ पर ऑप्शन जो बोल रहे हैं सभी का आंसर यहाँ पे आ रहा है सी, यानी कि टैमरिंड। करेक्ट आंसर इधर क्या होगा? करेक्ट आंसर बिल्कुल सही है, टैमरिंडस इंडिका। सीधा सीधा आपको गिवन है कि करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा टैमरिंड यानी कि इमली। ओके, तो ये नाम में ही दिया हुआ है टैमरिंडस इंडिका। अब यहाँ पर जो नीम दिख रहा है, क्या मुझे कोई बता सकता है कि नीम का साइंटिफिक साइंटिफिक नेम क्या होगा? <clears throat> आंसर करिए क्या होगा नीम का साइंटिफिक। टैमरिंड का तो तुम देखते ही बता दोगे टैमरिंडस है, तो टैमरिंड तो वैसे ही बता दोगे इमली का। अब बात आ गई नीम की, तो याद रखना क्या होगा, अजादी रचता, अजादी रचता इंडिका। अब इसको कैसे याद रखोगे कि जो रचता है या रचिता नाम की लड़की है ना, वो तुम्हें ना नीम खिलाना चाहती है, मतलब तुम्हें नीम का जूस पिलाना चाहती है। तुम तुम कहते हो कि मुझे आज़ादी दे दो और मुझे यहाँ से भागने दो, मैं नीम का जूस नहीं पी पाऊंगा। तो उससे याद रखना नीम का साइंटिफिक नेम क्या होगा, आज़ादी रचता इंडिका। पाइनएप्पल का क्या होगा, कोई बता सकता है पाइनएप्पल का क्या होगा? वीडियो पसंद आ रहा है तो भाई सभी लोग लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। आंसर करिए इधर क्या होगा, आंसर करिए इधर क्या होगा। तो पाइनएप्पल का याद रखना, आ, ये जो दिख रहा है ना हिंदी में तुमको अनानास, इंग्लिश में भी इसका जो साइंटिफिक नेम है, वैज्ञानिक नाम है, वो अनानास से शुरू होता है। क्या है पूरा का पूरा? अनानास कोमोसस, अमान अनानास कोमोसस। बस खाली जहां अनानास दिख जाए समझ समझ जाना कि ये क्या होगा, पाइनएप्पल होगा। चीकू का क्या होता है, चीकू का क्या होता है, तो याद रखिएगा चीकू का याद रखना है आपको मनिल करा जपोटा। इसको कैसे याद रखोगे, जपोटा से याद रखना, ठीक है। चीकू कब खाते हैं, जनरली देखा होगा जो बीमार लोग होते हैं, जिनको आ, अपनी चपेट में जपेट में ले लेता है कौन, बुखार की चपेट में होते हैं, बीमारियों की चपेट में होते हैं, तो वो क्या खाते हैं, जपोटा खाते हैं। चपेट में होते हैं तो जपोटा खाते हैं, यानी कि चीकू खाते हैं, ठीक है। चीकू पपीता यही मिलते हैं जो बीमार हैं, मुझे तो यही मिलते थे जब भी बीमार होती थी, हॉस्पिटल वाले भी यही रिकमेंड करते हैं कि अच्छे होते हैं, ये खाया कीजिए। चीकू जो मुझे कुछ खास पसंद नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in eukaryotic cell eukaryotic cells synthesis of RNA takes place in, answer करिए क्या होगा। ये आरएनए डीएनए ये क्या होते हैं, एक तरीके के प्रोटीन होते हैं। अब ये बोल रहा है कि ये जो यूकैरियोटिक सेल्स हैं उसके अंदर आरएनए का जो सिंथेसिस है, संश्लेषण है, वो कहाँ पर होता है, संश्लेषण है वो कहाँ पर होता है। आंसर करिए क्या होगा, माइटोकॉन्ड्रिया।
सेंट्रियोलेस या फिर राइबोसोम्स या फिर न्यूक्लियस। आंसर करिए क्या होगा, आंसर करिए क्या होगा। अगर मैं तुमसे कहूं जो सेल्स होते हैं power house of the cell, यानी कि जहां पर सबसे ज्यादा एनर्जी मिलती है, एनर्जी से ही तो पावर आती है ना। अब तुम खाना नहीं खाया है, कुछ खाया नहीं है, एनर्जी नहीं है, एनर्जी नहीं है तो कोई काम करने की पावर भी तो नहीं होगी ना। तो ऐसे ही जहां पर सबसे ज्यादा एनर्जी का प्रोडक्शन होता है, जिसे क्या बोलते हैं, power house of the cell, जो एनर्जी के प्रोडक्शन में हेल्प करता है उसको क्या बोलते हैं, power house of the cell किसको बोलते हैं। अब यहाँ पर आरएनए का सिंथेसिस कहाँ पर होता है, तो याद रखिएगा न्यूक्लियस में होता है। कहाँ पर होता है, न्यूक्लियस में होता है। और अगर आ जाए power house of the cell क्या होगा, तो एवरीबडी नोज, और जिनको नहीं पता है, जो नहीं जानते हैं वो भाई याद रख ले, ये बेसिक से क्वेश्चन है, ये आप अगर नहीं आते हैं तो बहुत लोग आपसे आगे निकल जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following elements has the lowest melting point. इनमें से आ, किस तत्व का गलानक सबसे कम होता है। ठीक है, गलनाक जो होता है यानी कि जहां पर गलते है कोई चीज, मेल्ट हो जाती है, ठीक है, तो सबसे लोएस्ट मेल्टिंग पॉइंट। अगर मैं कहूँ लोएस्ट मेल्टिंग पॉइंट यानी कि उसको टेम्परेचर कैसा चाहिए, कम टेम्परेचर पे ही वो क्या हो जाता है, मेल्ट हो जाता है, यानी कि उसको ज्यादा तापमान की जरूरत नहीं है पिघलने के लिए, गलने के लिए। तो आंसर क्या होगा, जिंक, टाइटेनियम, सल्फर या फिर आपका फ्लोरिन। आंसर इधर क्या होगा, अब आंसर इधर आ रहा है, सुजीत कह रहे हैं सी होगा, प्रमोद कह रहे हैं सी होगा। इसमें मैंने साइंस के क्वेश्चन इसलिए रखे हैं क्योंकि कुछ एक आ, ये लगा लीजिए कि फेवरेटिज्म है रेलवेज का साइंस की तरफ, कुछ एक आ, वो कहते नहीं है कि दिल में कहीं एक लगाव होता है, तो आरआरबी वालों का लगाव है साइंस के साथ में। तो आंसर इधर क्या होगा, याद रखिएगा सल्फर, टाइटेनियम, जिंक जो भी कह रहे हैं भाई गलत कह रहे हो, करेक्ट आंसर क्या होगा, फ्लोरीन। फ्लोरीन बहुत ही आसानी से पिघल जाता है, तो इसी का लोएस्ट मेल्टिंग पॉइंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is caused by parasites of Plasmodium genus, यानी कि प्लाज्मोडियम जीनस के परजीवी के कारण क्या होता है। डिसेंट्रिया, देखो मैंने आपको बताया था ना कई सारी चीजें क्या होती हैं जो आपकी आ, हम बोलते हैं कि प्रोटोजोआ, यानी कि कुछ एक ऐसे डिसीज होते हैं, प्रोटोजोअन डिसीज होते हैं, बीमारियां होती हैं जिनको फैलाने का काम कौन करते हैं, पैरासाइट्स करते हैं, ठीक है, पैरासाइट्स करते हैं, ऐसे ऐसे टाइप के होते हैं, बिल्कुल पतले पतले से। लेकिन आपसे पूछ रहा है प्लाज्मोडियम क्लास का कौन सा ऐसा पैरासाइट है जो प्लाज्मोडियम उससे बिलोंग करता है और वो इनमें से क्या करता है, तो बहुत ही अच्छे सभी ने आंसर करेक्ट किया है। करेक्ट आंसर क्या होगा, मलेरिया। मलेरिया फैलाने के लिए जो पैरासाइट्स को कैरी करता है उसका कैरियर यानी कि वाहक बन के कौन जाता है, मलेरिया का वाहक बन के कौन जाता है। आंसर कीजिए कमेंट बॉक्स में, सभी का आंसर दिखना चाहिए मुझे अभी के अभी। आंसर करिए फटाफट, क्या होगा।
वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ भाई लाइक एंड शेयर कर दीजिए। हाथ पैर जुड़वा के मानोगे, बिना वैसे तो मानोगे नहीं, है ना? कसम खा के आए हो घर से कि मैम जो कहेंगी वो तो करना ही नहीं है। बहुत अच्छे है, प्लाज्मोडियम बिल्कुल सही है, लेकिन मैंने पूछा है कि कैरियर यानी कि वाहक बन के कौन आता है? वाहक बन के कौन आता है? एक मॉस्क्यूटो आता है। क्या आता है? मॉस्क्यूटो आता है, यानी कि मच्छर होता है। कौन सा मच्छर होता है वो? फीमेल एनाफिलिस। फीमेल एनाफिलिस जो मच्छर है वो क्या बन के आता है? वाहक बन के आता है प्लाज्मोडियम पैरासाइट का, और क्या करता है वो? करता है मलेरिया पहुंचाता है। नेक्स्ट है peacock throne was a famous jewelled throne that was the seat of the dash emperors of India. यानी कि जो मयूर सिंहासन होता था, काफी लोगों ने सुना होगा पीकॉक थ्रोन का, ठीक है, ये एक रत्ना में सिंहासन था जो भारत के आ, कौन से साम्राज्यों की सीट होती थी। अब ये देख रहे हो, ये पूरा क्या है, ये जो आपको दिख रहा है ये क्या है? पीकॉक सिंहासन है, यानी कि मयूर सिंहासन है। अब इस पर जो बैठते थे कौन से सम्राट बैठते थे? मौर्यन सम्राट, गुप्ता सम्राट, मुगल सम्राट या मराठा सम्राट। कुछ लोग बोल रहे होंगे मैम आपने ना जो ये पिक दिखाई है ना, इसने इससे आपने हमें क्लियर कर दिया, हमें थोड़ा सा आइडिया मिल गया। लेकिन कुछ एक लोग गलत भी कर रहे हैं, कुछ लोग बोल रहे हैं मराठा, बाकी लोग सही कर रहे हैं। सुजीत का आंसर करेक्ट है, प्रवीण का आंसर करेक्ट है, आशीष का आंसर इधर करेक्ट है, और <clears throat> वीर का आंसर गलत होता है, और शीलू का आंसर करेक्ट है, अरिधि का आंसर करेक्ट है। बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर क्या होगा? सुमिता का आंसर भी करेक्ट है। करेक्ट आंसर होगा मुगल सम्राट। इन पे कौन बैठते थे? मुगल सम्राट बैठते थे। यहाँ से देख के आइडिया भी लग गया होगा कि ये थोड़ा मुगलों टाइप के दिख रहे हैं। नेक्स्ट है who invented aerosol can. Aerosol can या स्प्रे, अगर मैं कहूँ आपसे कैन या स्प्रे मैं कहूँ तो आंसर क्या होगा? एरोसोल यानी कि जिसमें आपने देखते हो ना स्प्रे करते हैं, उसमें से पिचकारी टाइप निकलती है, किसी स्प्रे में से थोड़ी सी हवा होती है और थोड़ा उसमें क्या होता है, मॉइस्चर होता है, वाटर कंटेंट होता है। तो आंसर करिए क्या होगा? Eric Rothemund, Eric Matthew, Eric Tim या फिर एरिक फ्लेयर। सभी के नाम एरिक हैं, लेकिन पीछे का बस सरनेम चेंज है। अब आंसर करिए क्या होगा? एरोसोल की जो इन्वेंशन है किसने की, तो याद रखिएगा आंसर क्या होगा? आंसर होगा एरिक रोथेम ने। कब की इन्होंने? तो सबसे पहली बार इन्होंने एरोसोल स्प्रे का पेटेंट करवाया, यानी कि कोई चीज़ जब कोई बनाता है तो वो कहता है कि ये मेरे नाम पर पेटेंट है, यानी कि इसको बनाने वाला मैं हूँ। तो इन्होंने पेटेंट कराया ओस्लो में एरोसोल स्प्रे का। कौन से ईयर में कराया? तो 1927 में कराया। नेक्स्ट क्वेश्चन है transformer can do all of the except following, यानी कि जो एक ट्रांसफॉर्मर है ना वो इनमें से सब कुछ कर सकता है, सिर्फ एक ऑप्शन ऐसा है जो वो नहीं कर सकता है। Step up AC voltage, step up AC current, step up AC power या फिर step up AC voltage. Answer करिए क्या होगा?
यहाँ पर आज के जो क्वेश्चन है वो थोड़े से आपके लिटिल बिट किस तरफ है, लिटिल बिट आपके साइंस की तरफ है। अब आंसर यहाँ पर करेंगे क्या होगा, तो करेक्ट आंसर जो इधर होगा, इनमें से क्या क्या चीज़ें कर सकता है एक ट्रांसफार्मर, तो याद रखिएगा वोल्टेज, करंट, वोल्टेज दो दो जगह दिया हुआ है, आ, गलती से हो गया है, स्टेप डाउन स्टेप अप, अच्छा चेंज है इसमें, एक स्टेप अप कर सकता है आपके एसी वोल्टेज को, करंट को कर सकता है और स्टेप डाउन कर सकता है वोल्टेज को, लेकिन पावर को ऊपर स्टेप अप नहीं कर सकता है एसी पावर को। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following countries is not a permanent member of UN Security Council, जिसको हम कई बार आपको ऐसे भी देखने को मिलता होगा यूएनएससी। यूएनएससी का हेडक्वार्टर बताइएगा जरा कि यूएनएससी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, और आंसर करिए कि इनमें से कौन सी कंट्री है जो परमानेंट मेंबर नहीं है, और ये भी बताइएगा कि इसके परमानेंट मेंबर कितने होते हैं, इसके परमानेंट मेंबर कितने होते हैं। बहुत अच्छे आंसर सभी का यहाँ पर करेक्ट आ रहा है इंडिया। कौन नहीं होगा यूएनएससी का परमानेंट मेंबर, यानी कि स्थायी सदस्य कौन नहीं है, तो इंडिया नहीं है। बाकी आपका चाइना भी है, यूएस भी है, फ्रांस भी है। टोटल कितने हैं, टोटल कितने हैं इधर, पांच मेंबर है। बहुत अच्छे आशुतोष, बिल्कुल सही, अरिधि एकदम सही। अगर मैं कहूँ परमानेंट मेंबर कितने होंगे तो याद रखिएगा परमानेंट मेंबर कितने होंगे, वो होंगे आपके पांच, और बाकी जो टेम्परेरी मेंबर है, अदर मेंबर्स हैं, वो कितने होंगे, तो दस इसमें टेम्परेरी अदर मेंबर्स होंगे। दस कैसे होंगे, टेम्परेरी अदर मेंबर्स होंगे, कौन से, दस होंगे, ठीक है। इसके पांच जो परमानेंट मेंबर्स हैं, क्या आप लोग मुझे बता सकते हैं वो कौन कौन से हैं, जिसमें मैंने तीन आपको यहीं पर दिख गए, चाइना है, यूएस है और फ्रांस है। बाकी बचे दो कौन कौन से हैं, बाकी बचे दो कौन कौन से हैं, पांच परमानेंट और दस नॉन परमानेंट या टेम्परेरी मैं कहूँ, ठीक है। पांच परमानेंट और दस कैसे हैं, नॉन परमानेंट या फिर टेम्परेरी अदर जो मेंबर्स हैं वो दस हैं। पांच परमानेंट मैंने पूछा कि आंसर क्या होगा। हेडक्वार्टर किसने बताया है, हेडक्वार्टर बताया सुमिता ने, बहुत अच्छे सुमिता, एकदम सही है। करेक्ट आंसर क्या होगा, हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर है, तो याद रखिएगा न्यूयॉर्क यूएसए के अंदर इसका हेडक्वार्टर है, और इसके जो पांच परमानेंट मेंबर हैं वो है चाइना, यूएस, फ्रांस, यूके और रशिया, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इधर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा इंडिया, जो उसका परमानेंट मेंबर नहीं है। नेक्स्ट है Indian Super League is associated with which sport. Indian Super League का संबंध इनमें से किस खेल से है, आंसर करिए क्या होगा, हॉर्स रेस, फुटबॉल, साइकिलिंग या फिर गोल्फ। आंसर करिए क्या होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज सभी लोग लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, ठीक है। और आंसर करिए क्या होगा, हॉर्स रेस, फुटबॉल, साइकिलिंग या फिर गोल्फ।
बहुत अच्छे, सबसे पहले अरिधि का आंसर आया है, देन आया है आशुतोष का आंसर, आशीष का आंसर करेक्ट है, प्रमोद, प्रीतम, संदीप, क्या बात है, सुजीत बिल्कुल सही, अमित बिल्कुल सही, वीर, सुमिता बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर क्या होगा? सभी जानते हैं ये किससे जुड़ा हुआ है, ये फुटबॉल से जुड़ा हुआ है। कौन से स्पोर्ट से जुड़ा हुआ है? फुटबॉल से जुड़ा हुआ है। अगर मैं बोलूँ इंडियन प्रीमियर लीग, मतलब मैं पूछ क्यों रही हूँ मुझे नहीं पता है, लेकिन ऐसे ही पूछ रही हूँ फॉर फन कि तुम लोग यहाँ पर शब्दों के जाल में आते हो कि नहीं आते हो। प्रीमियर लीग है, इंडियन प्रीमियर लीग, ये बताइए कौन से खेल से संबंधित है? ये बताइए कौन से खेल से संबंधित है? अगर मैं इंडियन प्रीमियर लीग की कहूँ तो ये कौन से खेल से संबंधित होगी? आंसर करिए क्या होगा। अब मतलब हंस रहे होंगे ना तुम लोग कि मैम ये क्या ही कह रहे हो आप, है ना। बहुत अच्छे, क्रिकेट है। मतलब मैंने क्यों ही पूछा मैं नहीं जानती, ठीक है। ये किससे रिलेटेड है? ये क्रिकेट से रिलेटेड है। अगर मैं तुमसे यहीं पर कहूँ कि बैडमिंटन से रिलेटेड कौन सी लीग है, क्रिकेट से हमने पढ़ी इंडियन प्रीमियर लीग, हमने फुटबॉल से पढ़ी इंडियन सुपर लीग, अगर कहूँ कि बैडमिंटन से रिलेटेड कौन सी लीग है तो आंसर क्या होगा? अब मैंने तुमसे उल्टा क्वेश्चन पूछ लिया है, है ना। अब आंसर इधर क्या होगा तो याद रखिएगा आंसर होगा इधर, बस ये थोड़ा ना हेर फेर कर दिया, अगल बदल कर दिया है। क्या होगा? प्रीमियर बैडमिंटन लीग, ठीक है। इसके तो नाम में ही आ गया। खैर अगर ये तुम्हें क्वेश्चन दे भी देते हैं तो तुम वैसे ही क्लियर कर लोगे कि मैम नाम में ही बैडमिंटन है, हमें पता है, ऐसा क्वेश्चन तो पूछेगा ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the Hungry Tide? Hungry Tide नामक जो किताब है इसके लेखक कौन है? अमिताभ घोष, मिताली मिलन या फिर रविंद्र सिंह या फिर सुधा मूर्ति। रविंद्र सिंह से तो अपने रविंद्र सर की याद आ गई, ऐसा लगा जैसे सर ने ही लिख दी हो ये किताब। आंसर करिए क्या होगा इधर। बहुत अच्छे अरिधि, वेरी नाइस। हाँ, प्रो कबड्डी लीग कबड्डी से है, बहुत अच्छे। आंसर इधर आ रहा है, वीर बोल रहे हैं अमिताभ होगा, लेकिन बोल रहे हैं अमिताभ बच्चन। बहुत ही बुरा जोक था वीर, बिल्कुल हंसी नहीं आई जैसा कि तुम देख पा रहे हो, ठीक है। सुजीत ने आंसर किया है थर्ड, अमित कह रहे हैं अमिताभ घोष, शीलू कह रहे हैं ए होगा, अमिताभ घोष होगा। सभी का आंसर इधर करेक्ट आ रहा है, शीलू, प्रमोद, आशीष, आशुतोष। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा ए, यानी कि अमिताभ घोष। और उसके बाद में ना वीर खुद ही हंस देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which programming language is developed by James A Gosling? ये क्या है? इन्वेंटर है किसी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के। प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या होती है? बेसिकली कंप्यूटर के अंदर आपकी बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती हैं, ठीक है। आपको बताना है ये जो जेम्स ए गॉसलिन है इन्होंने इनमें से कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को विकसित किया। Java, P H P, C plus plus होगा बेसिकली, ये हैशटैग नहीं होगा, सी प्लस प्लस है और A S P dot net है।
यहाँ पर जो आपका सी प्लस प्लस है ये कैसी है, ये हाई लेवल आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। लेकिन जो जेम्स गॉसलिन करते हैं, जिसको डेवलप करते हैं, तो याद रखिएगा वो कौन सी है, तो याद रखिएगा जावा है। ठीक है, ऑलरेडी काफ़ी लोगों का आंसर यहाँ पर करेक्ट आ रहा है। प्रवीण का आंसर करेक्ट है, प्रमोद का करेक्ट है, अमित, वीर, सुमिता का करेक्ट है, प्रवीण रंगा का करेक्ट है। करेक्ट आंसर होगा जावा। कौन से ईयर में इन्होंने डेवलप की, तो याद रखिएगा 1995 में की। ठीक है, 1995 में इन्होंने जावा जो लैंग्वेज है वो डेवलप की। नेक्स्ट है कलेडियोस्कोप वॉज इन्वेंटेड बाय, बहुरूप दर्शक का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? आंसर करिए क्या होगा, जॉन बाबर, टिम्स बर्नर्स-ली या फिर एलन ब्लूमिन या फिर डेविड ब्रूस्टर। आंसर करिए इधर क्या होगा। भाई वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए सभी के सभी, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें एंड शेयर करें। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा इधर डेविड ब्रूस्टर। ये क्या करते हैं, कैलेडोस्कोप का इन्वेंशन करते हैं, यानी कि बहुरूप दर्शक जो एक होता नहीं है जिसके अंदर आप बहुत सारी पिक्चर्स देख सकते हैं, बहुत सारे अलग अलग चीज़ें चलती रहती है उसमें एक के बाद एक। ठीक है, अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछती हूँ, इसमें जो सेकंड ऑप्शन आपको दिख रहा है ना, टिम बर्नर्स ली, ये किसके आविष्कर्ता यानी इन्होंने किसकी डिस्कवरी की, टिम बर्नर्स ली ने किसकी डिस्कवरी की? आंसर करिए क्या होगा, इन्होंने क्या इन्वेंट किया, किस चीज के लिए ये फेमस हैं? आंसर करिए क्या होगा। बर्गर ईमेल की नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा, टिम बर्नर्स ली ने डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, जो तुम ये डॉट देखते हो ना, डब्ल्यू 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 यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब की इन्होंने क्या की, खोज की, डिस्कवरी की, और कौन से ईयर में की, तो याद रखिए 1989 में की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा हमारा, Rashtrapati Bhavan was built in, Rashtrapati Bhavan आपके कौन से साल में, कौन से ईयर में बनवाया गया था, तो आंसर करिए क्या होगा, 1852, 1912, 1947 या फिर 1986। आंसर करिए इधर क्या होगा, आंसर करिए फटाफट क्या होगा, राष्ट्रपति भवन कब बनवाया गया। अच्छा इसमें ना एक तो मैं ये तुम्हें बताती हूँ कि इसमें ना स्टार्ट डेट बतानी है आपको, स्टार्ट कब हुआ और इसका जो कंप्लीशन है वो कब हुआ। कंप्लीशन डेट यानी कि समाप्त कब होता है, पूरी तरीके से फिनिश हो जाता है, वो आपको बताना है। तीसरी चीज, राष्ट्रपति भवन के आर्किटेक्ट यानी कि डिजाइनर का नाम क्या था <coughs> जिन्होंने इसका डिजाइन तैयार किया।
ठीक है, और बस इतना बता दो, बाकी चीज़ें मैं बताती हूँ। ठीक है, तो याद रखिएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, कब बनवाया गया, तो 1912 में बनवाया गया। कब बनवाया गया, 1912 में बनवाया गया। कब कंप्लीट होता है, तो याद रखिएगा 1929 में ये क्या होता है, कंप्लीट होता है। बनाते कौन है इसको, बनवाने के लिए किसने इसको डेवलप कराया, तो याद रखिएगा इरविन ने कराया। किसने करवाया, इरविन ने करवाया। और इसको राष्ट्रपति भवन को पहले क्या बोलते थे, वॉइसरॉयज हाउस बोलते थे। क्या बोलते थे, वॉइसरॉयज हाउस बोलते थे, प्रीवियसली कॉल्ड। ठीक है, ऑल्सो नोन एज लिख देती हूँ इधर ताकि तुम लोगों को याद रहे क्या बोलना चाहती हूँ मैं। Also known as viceroy's house, और उसके बाद में इसको राष्ट्रपति भवन नाम मिला क्योंकि ये क्या है, ये रेजिडेंस है किसका, प्रेसिडेंट का, रेजिडेंस ऑफ प्रेसिडेंट, यानी कि राष्ट्रपति का ये क्या है, रहने का जगह है, यानी कि उसका रहने की जगह है, रेजिडेंस है, भवन है, इसीलिए इसको राष्ट्रपति भवन कहते हैं। इसके आर्टी आर्किटेक्ट का क्या नाम है, तो याद रखिएगा एडविन लुटियंस। क्या होगा, एडविन लुटियंस ने क्या बनाया, राष्ट्रपति भवन बनवाया। और कंप्लीशन इसका कब होता है, तो 1929 में होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। ओके सुनील कुमार, ठीक है, आपकी इस फरमाइश पर बिल्कुल गौर किया जाएगा। हेलो ऋतिक, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप? नेक्स्ट क्वेश्चन है, Santhara is a religious ritual of which community. Santhara नाम का एक धार्मिक अनुष्ठान है, ये कौन से समुदाय का है? सिख, ज्यूइश, जैन या फिर बुद्धिस्ट, इनमें से कौन से धर्म के लोग संथरा नाम की एक धार्मिक अनुष्ठान यानी कि रिलीजियस रिचुअल को करते हैं? आंसर करिए इधर क्या होगा। बहुत अच्छे, सुमिता का सबसे पहले आंसर आया, फिर प्रमोद का आया है, फिर अमित का आया है, वीर भी बोल रहे हैं। अच्छा, अमित का गलत हो गया, वीर का करेक्ट है, अरिधि का करेक्ट है, प्रमोद का करेक्ट है, आशुतोष का करेक्ट है, शीलो का करेक्ट आंसर इधर आ रहा है, आशीष का आंसर करेक्ट आ रहा है। बहुत अच्छे, सभी का आंसर इधर करेक्ट है। करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा जैन। जैन धर्म है जो उसमें ये संथरा नाम का एक रिलीजियस रिचुअल होता है। वहीं अगर कहूँ कि जैन के यानी कि जो जैनी होते हैं उनके पवित्र ग्रंथ यानी कि सेक्रेड टेस्ट टेक्स्ट यानी कि पवित्र ग्रंथ का नाम क्या है? पवित्र पुस्तक ग्रंथ बताइए क्या नाम है? जैन धर्म के पवित्र ग्रंथ का क्या नाम होता है? आंसर करिए क्या होगा। तो याद रखिएगा ये क्या होगा यहाँ पर, अगमास। क्या होगा? अगमास। अगर कहूँ बुद्धिस्ट की पवित्र ग्रंथ का क्या नाम है, जो बौद्ध धर्म के लोग हैं उनके पवित्र ग्रंथ का, बौद्ध धर्म के पवित्र ग्रंथ का क्या नाम है? प्लीज वीडियो को सभी लोग लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा। आंसर करिए क्या होगा, बौद्ध धर्म के पवित्र ग्रंथ का क्या नाम है? बहुत अच्छे, सबसे पहले आंसर आया है प्रवीण का त्रिपिटिकास। क्या होगा? त्रिपिटिकास।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा हमारा? First country to appoint Lokpal और equivalent to a Lokpal is, यानी कि पहले पहला देश इनमें से कौन सा है जिसने लोकपाल या लोकपाल के समकक्ष नियुक्त करने वाला वो पहला देश इनमें से कौन बना? ब्राजील, बर्मा, स्वीडन या फिर इंडिया? आंसर करिए क्या होगा। आपको बताना है ये करने वाला पहला देश कौन सा है, कौन से एक्ट के थ्रू किया और कौन से ईयर में किया। अब आंसर करिए क्या होगा। अमित का आंसर मुझे दिख गया है, शीलू ने बोला है ए होगा, परमानंदा साहा कह रहे हैं इंडिया होगा, सुजीत कह रहे हैं फोर्थ होगा, रिधि कह रहे हैं इंडिया होगा। सभी लोग यहाँ पर इंडिया आंसर कर रहे हैं, लेकिन अमित का आंसर आया है थर्ड और सुनील कुमार का आंसर इधर थर्ड देखने को मिल रहा है। बहुत अच्छे सुनील कुमार एंड अमित, बाकी सब जा रहे हैं गलत राह पे। करेक्ट आंसर क्या होगा? करे, नहीं सुमिता, गलत हो जाएगा। इंडिया बोलोगे तो गलत हो जाएगा, अगर बोलोगे स्वीडन तो मैं बोल दूंगी कि हाँ एकदम सही है। पहला देश कौन बनता है? पहला देश बनता है स्वीडन। स्वीडन में कब होता है बताइए जरा, स्वीडन में ये आपका कौन से ईयर में होता है और इंडिया में आपका कौन से ईयर में होता है? आंसर करिए क्या होगा। Lokpal and Lokayukta act came in India in which year, ये आपको बताना है, ठीक है। ये आपको बताना है कि भारत के अंदर ये कब आया, भारत के अंदर ये कब आया, आंसर करिए क्या होगा। तो याद रखिएगा ये किसके थ्रू आता है इंडिया के अंदर, तो याद रखिएगा ये आता है लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013 के तहत। किसके अंदर आता है? लोकपाल एंड लोकायुक्त एक्ट 2013। कौन से ईयर में अप्लाई होता है ये एक्ट? आता है 2013 में, और ये इफेक्टिव यानी कि लागू कब से हो जाता है भारत के अंदर? तो याद रखिएगा 16 जनवरी 2014 से। 2014 में सिक्सटीन्थ ऑफ जनवरी को ये क्या हो जाता है, भारत में इफेक्टिव हो जाता है, came into effect. Next question है battle of Haldi Ghati was fought in the year. ये क्वेश्चन मतलब बहुत ज्यादा ही आसान है, ठीक है। आंसर करिए फिर भी इधर क्या होगा, करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा। हल्दी घाटी का जो युद्ध है किस किस के बीच में होता है? तो याद रखिएगा हल्दी घाटी का जो युद्ध है ये दो लोगों के बीच में होता है। एक तरफ कौन होता है? एक तरफ होता है अकबर, यानी कि अकबर की तरफ से अकबर की आर्मी है और अकबर की तरफ से कौन लीड कर रहा होता है? तो याद करिए लीड करने वाला होता है मानसिंह, जो अकबर का उस वक्त जनरल होता है, वो लीड करता है इसको। और दूसरी तरफ कौन होता है? तो दूसरी तरफ होता है राणा प्रताप।
महाराणा प्रताप होता है, उसकी जो आर्मी है उसके साथ कौन लड़ने आता है? उसके साथ लड़ने आता है यहाँ पर जो अकबर है वो। कौन से ईयर में होगा? तो याद रखिएगा फिफ्टीन ट्वेंटी, फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स में। यहीं ऊपर आपको 1526 दिख रहा है, फटाफट से बताइए कमेंट बॉक्स में कि 1526 यानी कि 1526 में किस किस के बीच में लड़ाई होती है और उस लड़ाई का नाम क्या है। आंसर करिए फटाफट क्या होगा। 1526 में कौन सी लड़ाई हुई और किस किस के बीच में हुई, आंसर करिए इधर क्या होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक एंड शेयर सभी लोग कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और आंसर करिए इधर क्या होगा। गुड इवनिंग पंकज पटेल, कैसे हैं आप पंकज? <clears throat> डेली मेरी क्लास होती है सुबह 11 बजे, जिसमें हम टॉपिक वाइज सेशन करते हैं, और शाम को होती है 4 से 5 बजे तक मेरी क्लास होती है, जिसमें हम Ntpc CBT 2 के लिए प्रिपरेशन करते हैं। काफ़ी अच्छे अच्छे हम क्वेश्चन करते हैं। इधर आंसर क्या होगा, 1526 में आपकी लड़ाई होती है फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, यानी कि पानीपत का प्रथम युद्ध कब होता है? 1526 में होता है। किस किस के बीच में होता है? तो याद रखिएगा बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में होता है। ठीक है, इब्राहिम लोदी को आ, हटाने के लिए जो तख्तो ताज है, इब्राहिम लोदी कौन होता है? सिकंदर लोदी का बेटा होता है। उसकी मृत्यु होने के बाद इब्राहिम लोदी किस पे आता है? आपकी दिल्ली सल्तनत की गद्दी पे आता है। तो इसका जो चाचा होता है दौलत खान लोदी, वो क्या करता है? दौलत खान लोदी वो पंजाब का उस वक्त गवर्नर होता है इसके साम्राज्य में। तो वो फरगना की गद्दी से यानी कि अफगानिस्तान से किसको बुलाता है? बाबर को बुलाता है कि आइए आओ इधर और इब्राहिम लोदी को इस थ्रोन से उठा के पटक दो, यानी कि सिंहासन से हटा दो। तो बाबर आता है और पहली पानीपत की जो लड़ाई लड़ाई करता है कौन से ईयर में? फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स में, 1526 में करता है। और इब्राहिम लोदी को हटाकर ये क्या करता है? ये जीत कर देता है। पहली बार तोप खाना टाइप की जो टेक्निक टेक्निक होती है, आर्टिलरी की जो टेक्निक होती है, ये पूछेंगे कि किसके टाइम पर यूज हुई सबसे पहली तोप खाना वाली तकनीक, तो याद रखिएगा कब होती है? बाबर के टाइम पे होती है। ठीक है, पहली बार कब यूज होती है भारत के अंदर? बाबर के टाइम पे यूज होती है। बाबर यूज करता है भारत के अंदर इस टेक्निक को और मुगल साम्राज्य की स्थापना करता है बाबर। फिर 1526 से लेके 1530 तक ये राज कर पाता है और 1530 में इसकी मृत्यु हो जाती है, जिसके बाद कौन आता है? इसका बेटा आता है हुमायूं। बाबर ने अपने खुद के जीवन के ऊपर एक किताब लिखी जिसका क्या नाम दिया? बाबरनामा दिया। बाबर ही वो शख्स है जिसको बोला जाता है, बाबर को निकनेम क्या मिला हुआ है? तो बाबर को बोलते हैं प्रिंस ऑफ ऑटोबायोग्राफी, यानी कि आत्म कथाओं का क्या बोला जाता है इसको? राजकुमार बोला जाता है, prince of autobiography. Next question देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। अच्छा, जैसे बाबरनामा है ना, तो इसका जो बेटा आता है हुमायूं, उसकी भी एक किताब है हुमायूं नामा, जिसमें उसके बारे में लिखा हुआ है। वो किसने लिखी है? तो वो हुमायूं ने नहीं लिखी है, हुमायूं की जो बहन होती है यानी कि हाफ सिस्टर, तो उसने लिखी है। यानी कि उसकी माँ तो दूसरी होती है हुमायूं और गुलबदन बेगम, इन दोनों की माँ अलग होती है, लेकिन बाप तो सेम ही है बाबर। तो गुलबदन बेगम अपने भाई के बारे में, हाफ ब्रदर के बारे में लिखती है, किसकी रिक्वेस्ट पे? तो याद रखिएगा अकबर की रिक्वेस्ट पे लिखती है वो हुमायूं नामा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, at the time of emergency in 1975, यानी कि 1975 के समय जो आपातकाल लगा उस वक्त पर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कौन था? आंसर करिए क्या होगा, भारत के राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्यरत था जब उन, उन्नीस सौ पिचहत्तर में क्या लगता है आपका आपातकाल लगता है? आंसर करिए क्या होगा, मोरारजी देसाई, फखरुद्दीन अली अहमद, वीपी सिंह या फिर इंदिरा गांधी। <clears throat> बहुत अच्छे आंसर आ रहा है, आशुतोष का करेक्ट है, अमित बोल रहे हैं मोरारजी देसाई होगा, शीलू कह रहे हैं बी होगा, वीर कह रहे हैं सेकंड होगा, सुनील कह रहे हैं थर्ड होगा और पंकज पटेल कह रहे हैं डी होगा। पंकज एक चीज़ ध्यान रखिए एंड परमानंद साहा जी आप भी ध्यान रखिए कि यहाँ पर क्या लिखा है, प्रेसिडेंट। अब तुम लोग सोच रहे होंगे कि पीएम लिखा है यानी कि प्रधानमंत्री, पूछ रहा है राष्ट्रपति कौन रहा। प्रधानमंत्री तो हम जानते हैं, आपातकाल की रानी कौन, आपातकाल का रानी कौन, इंदिरा गांधी। इनके टाइम पर अक्सर नेशनल इमरजेंसी राष्ट्रीय आपातकाल देखने को मिलता था। तो 1975 में आपका आपातकाल कब से कब तक लगता है, तो याद रखिएगा जून 1975 से लेके मार्च 1977 तक क्या लगता है, आपातकाल लगता है। इसी बीच में 1976 में आपका एक संशोधन आता है संविधान के अंदर, इकलौता ऐसा संशोधन जो आपातकाल के समय पर लगा था, वो कौन सा संशोधन होगा, 1976 में आता है। फटाफट से कमेंट बॉक्स में सभी का आंसर आना चाहिए, सभी लोग आंसर करें क्या होगा। इकलौता ऐसा संशोधन जो आपातकाल के समय पर आया, जिस वक्त इंदिरा गांधी क्या थी, पीएम थी। प्रेसिडेंट कौन था, तो प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति थे आपके फखरुद्दीन अली अहमद। तो आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर भी। जो लोग बोल रहे हैं मोरारजी देसाई, तो भाई मोरारजी देसाई आपके आए थे 1978 में, जनता पार्टी से थे ये, इनकी आके गवर्नमेंट बनती है, सरकार बनती है, उसके बाद में ये फिर निकल लेते हैं 1980 के बाद में, फिर जनता पार्टी की सरकार चली जाती है और सरकार आ जाती है वापस से कांग्रेस की, जिसमें इंदिरा गांधी वापस से पीएम बनती है। 1976 में सभी का आंसर करेक्ट आया। करेक्ट आंसर क्या होगा, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट, यानी कि बयालीसवां आपका संशोधन है, वो कब आता है, वो आपका आपातकाल के समय पर आता है। इसको क्या बोलते हैं, इसको लघु संविधान भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं लघु संविधान? क्योंकि संविधान के अंदर बहुत सारे चेंजेस इसी संशोधन द्वारा किए गए। कौन-कौन से चेंजेस थे फटाफट से बताइए। पहले तो प्रियम्बल यानी कि प्रस्तावना में, जो आपकी कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संविधान है उसकी प्रस्तावना में तीन नए शब्द जोड़े गए। कौन-कौन से हैं वो तीन नए शब्द, आंसर करिए क्या होगा। प्रस्तावना के अंदर आपके बयालीसवें संशोधन में जो उन्नीस सौ छिहत्तर में आया उसमें तीन नए वर्ड जोड़े गए। पहला था सोशलिस्ट यानी कि समाजवादी, दूसरा क्या था, दूसरा वर्ड था सेक्युलर यानी कि धर्मनिरपेक्ष, यानी कि किसी धर्म में हम विश्वास नहीं रखते, हम धर्मनिरपेक्ष हैं। तीसरा क्या था, तीसरा था इंटीग्रिटी। तीसरा क्या था, इंटीग्रिटी। ये तीन वर्ड्स जोड़े गए किसमें, प्रस्तावना में जोड़े गए। दूसरी चीज क्या थी, यहाँ पर क्या लाए जाते हैं, यहाँ पर क्या लाए जाते हैं? गुड इवनिंग टॉप ट्रेंडिंग, कैसे हैं आप? <clears throat> यहाँ पर क्या लाए जाते हैं? स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन पे। अच्छा, स्वर्ण सिंह कमेटी के रिकमेंडेशन मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, स्वर्ण सिंह जो कमेटी आई थी उसने क्या रिकमेंड किया था? स्वर्ण सिंह कमेटी थी, उसने क्या रिकमेंड किया था? आंसर करिए फटाफट, क्या होगा भाई? सभी का ना फटाफट आंसर इधर आना चाहिए। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और आंसर कीजिए फटाफट इधर क्या होगा। बहुत अच्छे, सबसे पहले आंसर इधर आया है, ए के आशीष ने बोला है फंडामेंटल ड्यूटीज। इस टाइम पर क्या होता है? फंडामेंटल ड्यूटीज यानी कि मौलिक जो कर्तव्य हैं, कितने मौलिक कर्तव्य यहाँ पर इंट्रोड्यूस किए जाते हैं? फंडामेंटल ड्यूटीज कितनी इंट्रोड्यूस की जाती हैं? दस फंडामेंटल ड्यूटीज ऐड की जाती हैं। कहाँ पर ऐड की जाती हैं, कौन से भाग में ऐड की जाती हैं? तो याद रखिएगा पार्ट फोर्थ ए में ऐड की जाती हैं। ठीक है, कौन से आर्टिकल में? तो याद रखिएगा आर्टिकल 51 ए में, आर्टिकल 51 ए में ऐड की जाती है आपकी फंडामेंटल ड्यूटीज इधर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Ghumura is a folk dance of. Ghumura नाम का जो ये लोक नृत्य है ये इनमें से कौन से राज्य का है? आंसर करिए क्या होगा, फटाफट से सभी लोग यहाँ पर आंसर करें। घुमुरा एक लोक नृत्य है, इनमें से कौन सी जगह पर किया जाता है? अब इसको ना तुम लोग घूमर से घूमर मत सोच लेना, ठीक है, घुमुरा है, घूमर नहीं है। घूमर से तुम लोग सोचते राजस्थान, वो तो वैसे भी ऑप्शन में है नहीं, है ना। तो आंसर इधर करिए क्या होगा, करेक्ट आंसर इधर क्या होगा? आंसर आ रहा है बहुत अच्छे, सबसे पहले आंसर आया आशुतोष का, वीर का, परमानंदा, अरिदी, बहुत अच्छे। वीडियो पसंद आ रहा है प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। और डेली हमारी चार से पांच आरआरबी एनटीपीसी की क्लास होती है, सीबीटी टू के लिए हम तैयारी कर रहे हैं। ऐसे ही अलग अलग क्वेश्चन आएंगे जो आपने बहुत कम देखने को मिले होंगे। करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा उड़ीसा। ये कहाँ पर किया जाता है? उड़ीसा के अंदर किया जाता है। अगर आंध्र प्रदेश की बात करूँ तो आंध्र प्रदेश का एक शास्त्रीय नृत्य, अच्छा फोक डांस क्या होता है? लोक नृत्य, लेकिन कुछ एक आपके शास्त्रीय नृत्य होते हैं जो भारत के अंदर जिन्हें बहुत बड़ा दर्जा मिला है। तो ऐसे भारत के अंदर कितने क्लासिकल डांसेस हैं यानी कि शास्त्रीय नृत्य हैं, तो याद रखिएगा सात क्लासिकल डांस है भारत के, जिसमें से आपका जो अरुणाचल आंध्र प्रदेश है इसमें कौन सा क्लासिकल डांस है, इसकी तरफ से उसका नाम है कुचिपुड़ी। याद कराया था कि नहीं तुम लोगों को कि आंधी आई, आंध्रा से याद किया, आंधी आई और पूड़ियां उड़ा दी और कुछ ही पूड़ी वहां पर बची, जो पूड़ियां रखी हुई थी कुछ ही पूड़ी बची। जम्मू एंड कश्मीर में हमने किया खौफ है, किसका? आतंकवादियों का खौफ है। तो रॉफ जो डांस है वो कहाँ का है? वो आपका डांस है जम्मू एंड कश्मीर का। महाराष्ट्र से कौन सा डांस है? तो महाराष्ट्र से बहुत सारे लोक नृत्य हैं, जैसे कि आपने लावणी सुना होगा, है ना, लावणी डांस है वहाँ का, लेजिम डांस है कहाँ का? महाराष्ट्र का। बहुत सारे डांस हैं महाराष्ट्र से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा। Who invented ceiling fan? इनमें से किसने सीलिंग फैन की आविष्कार किया? अच्छा हिंट दूं तुम लोगों को, हिंट ये है ये जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं ना, इनमें से जो नाम है यानी कि फर्स्ट नेम है उसके फैन भी आते हैं, उसके बहुत सारे उपकरण आते हैं, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण आते हैं। अब आंसर करिए क्या होगा, अब आंसर करिए इधर क्या होगा। इसका तो तुमने लॉयड है, इसका तो तुमने एसी देखा होगा, एयर कंडीशनर होते हैं लॉयड के, मेरे घर पे भी लगे हुए हैं, ठीक है। बोर्टोमियो ये तो हमने नाम नहीं देखा है, लियोनार्डो दी विंची नाना ये तो बिल्कुल नहीं होगा। आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे, सब लोग हिंट पकड़ गए हैं, हिंट पकड़ गए हैं। करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा इधर फिलिप डीएल। फिलिप डीएल तुमने देखा होगा, फिलिप फिलिप के फैंस होते हैं, फिलिप के आ, बहुत सारे अप्लायंसेज होते हैं, ठीक है। तो यहाँ आंसर करेक्ट क्या होगा? आंसर करेक्ट होगा फिलिप डीएल। कौन से ईयर में आविष्कार किया? तो याद रखिएगा 1882 में किया। कौन से ईयर में किया? 1882 में किया। वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। और डेली हमारी क्लास होती है चार से पाँच शाम को, तो डेली क्लास अटेंड किया कीजिए क्योंकि आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है। आंसर करिए क्या होगा इधर। Who has the record of highest number of gold medals in history of Olympics? इनमें से जितने भी ऑप्शन आपको दिए हुए हैं इनमें से किसके पास सबसे ज्यादा स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड इनमें से किसके नाम पर है? आंसर करिए क्या होगा। <clears throat> कोई बात नहीं अमित, जा सकते हैं आप ऑफिस, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, आप लोगों को ये पता है कि नहीं कि आरआरबी जो ग्रुप डी है, आरआरबी जो ग्रुप डी है उसकी डेट आ चुकी है। आरआरबी ग्रुप डी की डेट आ चुकी है और बताना चाहूंगी कि वो डेट है तेईस फरवरी। कब होने वाला है? तेईस फरवरी को होने वाला है। अब तुम्हारे लिए <clears throat> ठीक है, अब तुम्हारे लिए यहाँ पर एनटीपीसी और ग्रुप डी दोनों का ही सुनहरा मौका है। तो एक बारी में ऐसी तैयारी कर लो कि सीबीटी टू के लिए अगर क्वालिफाई होते हो तो वो भी हो जाए, वरना फिर तेईस फरवरी के आगे आगे twenty third onwards, twenty third February onwards, यानी कि इससे आगे जो तुम्हारे ग्रुप डी का एग्जाम होगा उस सभी में एटलीस्ट तुम लोग इतना अच्छा परफॉर्म करो कि एग्जाम तुम्हारा सीधा क्लियर हो जाए। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा माइकल फिलिप्स। क्या है ये? तो याद रखिएगा ये स्विमर हैं, यानी कि कौन से स्पोर्ट, कौन से खेल से हैं ये, तो स्विमिंग से ये बिलोंग करते हैं। कितने गोल्ड मेडल जीते हैं इन्होंने? अच्छा पता है, अभी आई थी, ओके ओके। टॉप ट्रेंडिंग कहते हैं, already working in group D, बहुत काम होता है। काम तो बेटा हर जगह होता है, काम से नहीं बच सकते। कितने गोल्ड मेडल जीत चुके हैं तो याद रखिएगा इनके खाते में कितने गोल्ड मेडल्स हैं? 28 गोल्ड मेडल्स इन स्विमिंग। और सबसे ज़्यादा किस में जीते हैं इन्होंने? सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल जीतने वाले हैं ये ओलंपिक्स में, इन्होंने सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल्स जीते हैं, ठीक है। उसेन बोल्ट आपके किससे, आपको पता होगा कि ये भी एथलीट हैं, ठीक है, और ये बहुत तेज़ी से भागते हैं, दौड़ लगाते हैं, लेकिन गोल्ड मेडल यानी कि गोल्ड फिश भी इन्हें कहते हैं, माइकल फिलिप्स को गोल्ड फिश भी इन्हें कहते हैं, यानी कि एक तो तैरते इतने बढ़िया हैं, ऊपर से गोल्ड लेके आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of gently falls the Bakula? ये नाम का जेंटली फॉल्स द बाकुला नाम की जो किताब है, इसके लेखक इनमें से कौन से हैं? अमिताभ घोष या फिर मिताली मिलन, रविंदर सिंह या फिर सुधा मूर्ति। अच्छा, अमिताभ घोष की अभी हमने कुछ देर पहले ही एक किताब करी थी, क्या मुझे कोई बता सकता है? आप देखती हूँ किसकी कितनी मेमोरी पावर है, बताइए ज़रा कि क्या नाम था उसका। अभी हमने थोड़ी देर पहले किया अमिताभ घोष की किताब के बारे में हमने पढ़ा, नाम बताइए क्या होगा उसका। देखती हूँ कितने सारे लोग जानते हैं, कितने सारे लोगों को याद है। अब यहाँ पर सुनील का आंसर है डी, शीलू बोल रहे हैं डी होगा, प्रमोद बोल रहे हैं डी होगा, सुमिता बोल रहे हैं बी होगा, सुनील कह रहे हैं डी होगा। करेक्ट आंसर इधर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा बिल्कुल सही सुधा मूर्ति। कौन है ये सुधा मूर्ति, क्या जानते हो तुम? क्या फेमस है सुधा मूर्ति के बारे में? किताब इन्होंने लिखी है जेंटली फॉल्स द पाकुला, और ये को फाउंडर मानी जाती हैं, ये फाउंडर हैं, चेयरपर्सन हैं, किसकी चेयरपर्सन है ये? इन्फोसिस फाउंडेशन की ये चेयरपर्सन है। और जो को फाउंडर हैं किसके? इन्फोसिस के जो को फाउंडर हैं उनकी ये वाइफ हैं। को फाउंडर कौन है? कौन है फाउंडर इन्फोसिस के? क्या आप नाम बता सकते हैं किनकी वाइफ हैं ये? इनके हस्बैंड का आप नाम बता सकते हैं? एन आर नारायण मूर्ति, जो क्या है? जो है फाउंडर ऑफ इन्फोसिस। अब मैंने तुमसे पूछा था कि अमिताभ घोष की जो हमने अभी किताब पढ़ी उसका नाम क्या है, तो जिनको भी याद नहीं है उन्हें बता दूं, the hungry tides. The hungry tides, हाँ ऑप्शन दे दो, ऑप्शन ही दे दूंगी तो फिर बचा क्या? ऑप्शन के बिना कि, किस किस को याद है? द हंग्री टाइड्स यानी कि भूखी जो लहरें हैं ना, वो किसने लिखी है? अमिताभ घोष ने लिखी है। और जेंटली फॉल्स यानी कि बड़े ही आराम से जो गिर रहा है, इस तरीके से याद रख लेना। तो वो किसने लिखी है? सुधा मूर्ति ने लिखी है। सुधा की जो मूर्ति है ना वो बड़ी जेंटली फॉल हो रही है, यानी कि बड़े आराम से नीचे गिर रही है। तो किसने लिखी? सुधा मूर्ति ने लिखी, जो चेयरपर्सन है किसकी? इन्फोसिस फाउंडेशन की। तो ऐसे बड़े बड़े लोग जो किताब लिखते हैं ना वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और अमिताभ घोष, इनकी किताबें बहुत पॉपुलर है, तो इनकी किताब भी आपके लिए याद रखना ज़रूरी है। नेक्स्ट है Acinonyx jubatus is the scientific name of. ऐसी एसिनोइक्स जुबाटस ये किसका वैज्ञानिक नाम है? तो मैंने आपको तुमको याद कराया था कि ऐसी रफ्तार किसकी है, ऐसी तेज रफ्तार किसकी है। तो एसिनोइक्स से मैंने क्या याद कराया था तुम्हें?
<laughs> कोई बात नहीं, हो जाएगी, स्ट्रांग हो जाएगी, तुम्हारी मेमोरी भी शार्प हो जाएगी। गुड इवनिंग विनोद कुमार, बहुत अच्छे। किसकी ऐसी रफ्तार है तो याद रखिएगा, किसकी ऐसी तेज रफ्तार है तो चीता की ऐसी तेज रफ्तार है। अब तुम्हें पता है कि मैम जब चीता का बता रही है ऐसी नोइक्स, तो बाकियों को तो मैं छोड़ूंगी नहीं, है ना, वरना हॉर्स बुरा मान जाएगा, बियर बुरा मान जाएगा, और मेरे घर के बाहर पहुंच गए तो मैं तो डर जाऊंगी। अब आंसर कर दीजिए यहाँ पर क्या होगा, ठीक है, आंसर कर दीजिए इधर क्या होगा। हॉर्स का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या होगा, हॉर्स का जो वैज्ञानिक नाम है क्या होगा। देखो आरआरबी की अगर हम बात करें तो आरआरबी में साइंस से रिलेटेड, साइंटिफिक नेम से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। स्टैटिक जीके बहुत ज़्यादा पूछा जाता है आपका, अम, आपके आरआरबी एनटीपीसी के अंदर, चाहे सीबीटी वन हो चाहे सीबीटी टू हो। और जब बात हो रही है सीबीटी टू की यानी कि मेंस लेवल की, तो आप समझ ही सकते हैं कितनी अच्छी वेटेज होगी। और आरआरबी Group D का मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी करा चुकी हूँ, कल परसों परसों कराया था शायद, ठीक है, मंडे को कराया था आई थिंक मैंने, और उसमें मैंने आपको बताया था पूरा आरआरबी का वो पेपर था Group D का, ठीक है। यहाँ पर आंसर क्या होगा, तो हॉर्स का क्या होगा, तो याद रखिएगा इक्वस, एक्वस कैबलस। क्या होगा, इक्वस कैबलस, यानी कि बहुत ही काबिल कौन है, हॉर्स है। काबिल किसके, कि बहुत ही इक्वल दौड़ने में काबिल है कौन, हॉर्स, यानी कि घोड़ा बहुत ही जल्दी, बहुत ही काबिल है दौड़ने में, इक्वल दौड़ लेगा, जो भी तेज दौड़ता है उसके इक्वल दौड़ लेगा। चीता तेज दौड़ता है तो उसके भी इक्वल कौन दौड़ लेगा, काबिल कौन है, हॉर्स है। तो एक्वस कैबलस से याद रख लेना हॉर्स। बियर का याद करना है क्या होगा, तो याद रखिएगा बियर का होगा उर्सीडे। बियर का क्या होगा, उर्सीडे, यानी कि ये हमेशा ना बहुत ही बियर कैसा होता है, सुस्त होता है, और पूरा दिन भर ये क्या लेता है, उबासिया लेता रहता है। तो ये क्या करता है, ऑल डे उर्सी डे मतलब उबासिया लेता रहता है ऑल डे, ठीक है। तो वो क्या होगा, बियर होगा। जेब्रा से याद करेंगे, जेब्रा का क्या होगा, तो देखो इसके आगे भी एक्वस ही लगता है, इसके आगे भी एक्वस ही लगता है, लेकिन पीछे क्या लगता है, कुआगा। पीछे क्या लगता है, कुआगा। अब ये तुम्हें खुद याद करना पड़ेगा, इसकी ट्रिक मुझे नहीं पता है, ठीक है। जेब्रा का क्या होता है साइंटिफिक नेम, तो याद रखिएगा जेब्रा का साइंटिफिक नेम होता है एक्वस कुआबा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा इधर क्या होगा। ओहो, आज का जो समय अवधि है वो यहीं पर समाप्त होती है। आ, क्लास का टाइमिंग ओवर होता है, क्वेश्चन का पिटारा भी यहाँ पर ओवर हो चुका है। एक घंटे का पता ही नहीं लगता ना कैसे खत्म हो जाता है एक घंटा। तो आज के लिए जितने भी लोग हमसे जुड़े हुए हैं भाई, डेली हमारी चार से लेके पाँच बजे तक शाम को क्लास होती है एनटीपीसी टू की, Ntpc CBT two की। अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं रेलवेज़ के एनटीपीसी की, या फिर आप Group D की तैयारी कर रहे हो रेलवेज़ की, तो ये आपके लिए बहुत सही जगह है।
यहाँ पर डेली हम क्वेश्चन करते हैं और मिक्स क्वेश्चन करते हैं, यानी कि ऐसा नहीं है कि आपका कोई भी टॉपिक कोई भी सब्जेक्ट छूट जाएगा, सब कुछ इधर आएगा। ऐसे समझिएगा जैसे कि तुम लोग एग्जाम ही दे रहे हो यहाँ पर, उसी टाइप के तुम्हें यहाँ पर सारा कंटेंट देखने को मिलेगा और कंटेंट एक से एक बढ़िया क्वेश्चन मैं तुम्हारे लिए ऐसे ही लाती रहूंगी, ये नहीं वही घिसे पिटे सवाल करा रही हूँ। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है शीतल शर्मा जीरो वन, मैं शीतल शर्मा आपकी जीएस फैकल्टी, आप सभी लोगों का तहे दिल से शुक्रिया कहती हूँ जो भी पूरा थ्रू आउट मेरे साथ क्लास में बने रहे, और ऑल द बेस्ट कहती हूँ आप सभी लोगों की, भाई अच्छे से पढ़ो, तुम्हारा कंसंट्रेशन पढ़ाई के अंदर ऐसे ही बना रहे ताकि तुम लोग जल्दी से रेलवे में बहुत अच्छी नौकरी हासिल करो। और उसके बाद में जब तुम्हें नौकरी मिल जाए ना तो मैम को मत भूलेगा, ठीक है। अ, मिठाई चाहे खिलाओ ना खिलाओ लेकिन भूलना नहीं है ना, याद रखना कि हाँ शीतल मैम भी थी जिन्हें, जिन्होंने हमें जीएस पढ़ाया था। डेली हमारी सुबह क्लास होती है ग्यारह से बारह टॉपिक वाइज, ठीक है, तो वो भी आप लोग अटेंड कीजिए। टॉपिक वाइज क्लास होती है, चाहे आपका एसएससी है चाहे रेलवे है, दोनों में काम आएगा। स्टैटिक जीके मैं कराती हूँ, ठीक है। थैंक यू सो मच. और <laughs> एक घंटा कैसे चला जाता है पता ही नहीं चलता आप लोगों के साथ में। बहुत ही अमेजिंग स्टूडेंट्स हैं ये तो मैं कहती हूँ, आप सभी लोग बहुत अमेजिंग हैं। डेली ऐसे ही क्लास में आते रहिए, आप लोगों को देखती हूँ तो मेरा भी दिन बन जाता है और आप लोग साथ में आते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आते हैं तो और अच्छा लगता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर आपको वीडियो पसंद आए तो, और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको आज की क्लास कैसी लगी। अब मिलती हूँ आपसे कल सुबह ग्यारह बजे और शाम को मिलूंगी यही चार से पाँच, भूलेगा मत, चार से पाँच N T P C C B T two के लिए क्लास यहीं पर होती है। Till then take care, bye bye, have a nice day. और अगर कोई भी क्वेरी है, डाउट है, कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी समस्या है, कोई भी तुम्हें उपाय चाहिए तो शीतल शर्मा जीरो वन ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, वहाँ पर पहुँच जाना, ठीक है। <clears throat> ओके देन, नहीं भूलोगे सुयश, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं पे करते हैं एंड। अब मिलते हैं कल सुबह ग्यारह बजे और शाम को चार बजे। Till then take care, bye bye, have a nice day. मस्त रहो, खुश रहो और अपने आसपास के लोगों को भी खुश रखो। और मैम जो कहती है ना लाइक एंड शेयर वाला, वो भी कर दिया करो ताकि मैं भी खुश रहूँ, ठीक है। Okay then, bye bye, take care, thank you so much class.